Hello everyone, welcome to Easy Engineering Classes. Friends, हम Previous Year Questions देख रहे हैं, GATE के क्वेश्चंस अभी हम सॉल्व कर रहे हैं। सो, ये है part 4 of number system previous year questions which is a part of digital logic. So देखते हैं पहला क्वेश्चन जो इस वीडियो में हम कवर करेंगे, and the question is from the year 2005। Question में क्या कहा गया है, what is the value of 34.4 जो कि है बेस 8 में मल्टीप्लाइड बाय 23.4 जो कि है बेस 8 में, तो वो इसमें से किसके इक्विवेलेंट होगा ये हमें सॉल्व कर रहे हैं यहाँ पे। सो द वे इज़ कि आप ऑक्टल से डेसिमल बना लो, देन दो डेसिमल नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लो and then for again convert that decimal into the octal system. तो सबसे पहले देखो हम क्या करेंगे, 34.4 का आप बनाओ डेसिमल, और 34.4 जो कि ऑक्टल में है, बेस 8 में है, इसका डेसिमल बनाने के लिए पहले बाइनरी लिखेंगे। सो 34.4 का बाइनरी कैसे लिखोगे, इसको 3 बिट्स की फॉर्म में लिखो, इसको भी 3 बिट्स की फॉर्म में लिखो और इसको भी लिखो। तो 3 बिट्स की फॉर्म में 3 को कैसे लिखेंगे, 0 1 1, 4 होगा 1 0 0 and this 4 is also 1 0 0। तो कैसे लिखेंगे इसको, दैट इज़ 0 1 1 1 0 0 पॉइंट 1, क्योंकि डेसिमल के बाद आपको यहाँ पे 0 लगाने का कोई मतलब नहीं है इसका। Now write the binary of this, sorry, write the decimal of this, this is in binary और अब इसको लिखना है डेसिमल में। तो वो कैसे लिखते हैं हम, simple zero into two to the power, this is 1 0 1 2 3 4, and so 0 into 2 to the power 5 plus 1 into 2 to the power 4 plus 1 into 2 to the power 3 plus 1 into 2 to the power 2 plus 0 into 2 की power 1 plus 0 into 2 की power 0 plus, now for this it is the minus, that is 1 into 2 की power minus 1. So what is this, 0 वाली टर्म्स तो 0 रहेंगी तो उनको तो हम लिखेंगे नहीं, तो ये हो गया 16 plus 8 plus 4 and plus this is 0.5। तो कितना हो गया ये 16 प्लस 8 24 28 28.5, तो ये बन गया 28.5 इन डेसिमल। ओके, तो इसका हमने डेसिमल लिख लिया। ऐसे ही 23.4 का डेसिमल लिखो। तो 23.4 का डेसिमल लिखने के लिए पहले इसका बाइनरी बनाएंगे। तो इसका बाइनरी क्या आएगा, 2 का आ गया 0 1 0, 3 का ये इज़ 0 1 1 एंड 4 का is 1 0 0, so that is simply 1। So this is in binary.
अगेन इसका हम डेसिमल लिखेंगे तो सीधा लिख रहा हूँ मैं, सिर्फ 1 वाली टर्म्स का लिख रहा हूँ। So this is 1 into two to power four, so 1 into two की power four plus this is 1 into two की पावर 1 प्लस 1 इंटू टू की power 0 plus for fraction part 1 into two to the power minus one. So this is 16 plus 2 plus 1 plus 0.5, तो कितना आएगा? That will be 19.5 in your decimal. तो अब क्या करना है आपको, now you just have to multiply this two decimal numbers. इन दो डेसिमल नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लो आपस में। तो जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे, that is 28.5 को मल्टीप्लाई करोगे 19.5 से, then you will get answer like this 555.75। You can do it on your own, ये आप कर सकते हो, सिंपल मल्टीप्लिकेशन है, ठीक है। नाउ अब एक बार आपके पास ये डेसिमल नंबर आ गया, now what you have to do is you have to again convert it into a octal. अब ऑक्टल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना है, पहले इसका बनाओ बाइनरी और बाइनरी से लिख दो इसका ऑक्टल, ठीक है। सो अब इसका हम बाइनरी लिखेंगे 555 का, तो बाइनरी किस तरह से लिखते हैं हम इसमें, आम, हम डिवीजन मेथड का यूज़ कर सकते हैं। So like this 555, then perform the division by 2 method. तो ये कितना आएगा, और यहाँ पे मैं रिमाइंडर्स लिख देता हूँ इसके साइड में। सो 2 से करेंगे तो 277, रिमाइंडर इज़ 1। अगेन 2 से करेंगे तो 138, रिमाइंडर इज़ 1। 2 से किया 69, रिमाइंडर इज़ 0। 2 से किया 34, रिमाइंडर इज़ 1। 2 से डिवाइड किया 17, रिमाइंडर इज़ 0। 2 से डिवाइड किया 8, रिमाइंडर इज़ 1। Then 2 से किया 4, रिमाइंडर 0। 2 से किया 2, रिमाइंडर 0। ओके, then 2 से किया, I am writing it here, okay, so 2 2, so 2 से किया 1, रिमाइंडर इज़ 0, then 2 से किया 0, रिमाइंडर इज़ 1। सो अगर आप इसको इस तरह से लिखोगे तो आपको क्या मिलेगा, you will get 1 0, then 0 0 1, then 0 1 0 and 1 1। तो ये तो आ गया आपका जो इंटीजर पार्ट है, ये तो आ गया जो हमारा इंटीजर पार्ट है। अब इसको ऑक्टल में करने के लिए क्या करना है, तीन तीन के पेयर बना लो, और इसके लिए हम दो यहाँ पे ज़ीरो अपेंड कर देंगे। तो सिंपल देखो क्या आ रहा है आपके पास, this is one, this is zero, this is your five and this is three. तो इंटीजर पार्ट मेरे पास आ गया वन ज़ीरो फाइव थ्री, ये मुझे पता है। तो यानी आंसर ये नहीं हो सकता, या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है। अब मुझे डेसिमल वाला करना है, सो डेसिमल वाले वाले के लिए हम मल्टीप्लिकेशन मेथड का यूज़ कर लेंगे। सो डेसिमल में क्या था मेरे पास, point seven five, so point seven five into two one point five zero, integer part को अलग लिखो वन, फ्रैक्शन को दोबारा से टू से मल्टीप्लाई करो तो क्या मिलेगा one point zero zero, this is one, और ये क्या हो गया आपके पास, ज़ीरो को करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे हम कर देंगे ख़त्म। So that is one one zero and one one zero is what, one one zero is your six. So the answer is one zero five three point six in octal. Okay, so the answer is this A, answer is A. So now let us solve the next question जो कि था ईयर 2009 में। क्वेश्चन में क्या है, one two one seven base eight is equivalent to, किसके इक्विवेलेंट है ये हमें बताना है यहाँ पे। So let us start solving it. So one two one seven, ठीक है। तो पहले तो इसका लिख दो बाइनरी। तो वन का बाइनरी क्या होगा, अगर एक बेस एट है तो हम कितने में रिप्रेजेंट करेंगे, थ्री बिट में। तो वन का क्या आएगा, ज़ीरो ज़ीरो वन, टू का आएगा ज़ीरो वन ज़ीरो, वन का आएगा ज़ीरो ज़ीरो वन एंड सेवन का आएगा वन वन एंड वन, ठीक है। अब इतना तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि या तो बेस सिक्सटीन होगा या बेस टेन है। तो पहले मैं बेस सिक्सटीन के लिए कर लेता हूँ क्योंकि उसमें तीन ऑप्शन है। तो बेस सिक्सटीन के लिए करने के लिए क्या करना है मुझे, we have to make pair of four bits, और पेयर हम यहाँ से करना शुरू करेंगे। तो ये बनाया पेयर फोर का, एक, एक पेयर ये बनेगा एंड एक पेयर आपका ये बनेगा। तो जो पहला पेयर है ये वाला, दैट इज़ ज़ीरो ज़ीरो, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जो पेयर है ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, ये बना one zero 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 and this is one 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 one. तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या आएगी वैल्यू, सिंपल आएगी आपके पास टू। इसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या आएगी वैल्यू, एट, एंड इसके कॉरस्पॉन्डिंग क्या आएगी, दिस इज़ फिफ्टीन, और हेक्साडेसिमल में फिफ्टीन क्या होता है, F. So this is two eight F. Okay, तो आंसर क्या है, टू एट एफ है। तो यहाँ पर देखो किसमें ऑप्शन है टू एट एफ, ये रही, और उससे पहले आप जीरो लगा रहे हो तो that doesn't matter. So this is your correct answer. So this is all for this particular video lecture. Thank you for watching the video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करो, शेयर जरूर करो एंड अपने फ्रेंड्स के साथ भी डिस्कस करो। So this is all for this particular video lecture. Thank you for watching the video. Please subscribe my YouTube channel for more such tutorials. Thank you.